कि अब्रीवन आज जो हम लोग कर रहे हैं कि प्राब्लम ऑन एजस का एक डाउट वाला कुशिन है देखते हैं आप लोग वीडियो के एक बार पाउस कीजिएगा बनाने का ट्राइ कीजिएगा और उसके बाद एक बार आंसर चेक करने के लिए देखिएगा या फिर नहीं ब फादर के देखिए यहां पर ट्राइम और फाइण तरीके से आया है तो मैंने क्या बता है कि जो भी आपको सबसे बड़ा पता चलता है उनको आप LCM लेने कर किजिए कोई 2 time है कोई 5 time है दोनों का LCM 10 होता है पता चल रहे हैं सबसे बड़े फादर है इसको आप 10 ले सकते हो ठीक है 10X यह इसका 5 गुना है मतलब यह 2X होगा और यह sister का दुगना है मतलब यह X होगा याद इसको आप दूसरे तरीके से भी ले सकते हो कि sister अगर X है तो कल्यान उनके 2 times है 2X हो जाएंगे और कल्यान के 5 times है father मतलब यह 10X हो जाएंगे आप इसको जैसे समझना चाहें उसे recording कर सकते हैं बस अब कुशन निक्दमीदी है यह अभी present का एज बता रहे हैं ठीक है यह बता रहे है present का एज ठीक है आफ्टर टू यह अगर मैं बोलता हूं कि after two years मतलब अगर दो साल के बाद का combine एज पहली बात तो यह इतना एज है यह पूरा सम हो जाएगा हाना 2X प्लस X प्लस 10X और सभी का एज तो दो दो तो बढ़ेगा टू प्लस टू प्लस टू मतलब थी तैमस आपका टू बढ़ जाएगा ना थी ताइमस आपका टू बढ़ जाएगा और टोटल मैं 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 इसका पुछा जाए यहां कि सिउस्टर एकस हो गया अगर कल्यान का पूछा जाता है तो हम दोग 10x कर देते यह हमारा क्या हो जाता है इसमें से आपको कुछ भी पूछा जाए अब आप निकाल सकते हैं देखेगा प्रॉब्लम और एजस के हम लोग पूरा टॉपिक कर चते हैं इसी प्लेलिस्ट में है करते हैं इसके अलावा अगर आपका कुछ भी रहता है और आप लोगों पर दोनों गजरूर रहीएगा मिलते हैं next नए questions के ताब नए lecture के ताब 10 a.m. पर तल और 6 p.m. पर आज चलिए Thank you